आपके गुद मॉर्निंग बच्चो हमारा आज का टॉपिक है सेल वाल कंपोनेंट्स आफ फंजाई नहीं आपके स्लेबस में दिया हुआ है चोटा सा टॉपिक है कोशिश करेंगे आदे गंटे में कम्प्लीट कर लें तीक है जो आज का टॉपिक का में फोकॉस रहेगा बच केमिकल्स विच कंस्टिटूट फंगल सेल वाल और सेकंडली हाव इस केमिकल्स आर अरेंजड इन आ सेल वाल ऑफ फंजाई इंदा मेंबर्स आप किंग्डम फंजाई तो आज मैंने एक पर सा नया तरीका निकाला है बच्चो है ना इस ब्लैंक इस पे स्लाइड पे मैं को एक बारी डीटेल से समझा दूंगा कि कि हमने क्या क्या चीज़े पड़नी है उसके बाद दो इमेजिज हैं दो इमेजिज जो फिर मैंने नेट से निकाला है एंड आ हैब यूज तो इमेजिस इन दिस लेक्च्चर एंड आम नोट दा ओरिजिनल आथर्टी आथर्टी तो इमेजिज इस दो इमेजिज इस एंडेक्चर एंड ग्यू आम तो इमेजिट लेद प्गलCेल अए प्वाल यू एंड हम हम एंड इस इमेजिज फ्वर करीज इसरी हैं झाल से जू तो एंड प्प्वर्व regional खन यू तो कि धमेजिट टूंड टू इस तो आफ आ दे न आप अपलोड़े उस्पूल इमेजिस ओन इंटरनेट थैंक यू वेरी मच अच्छा तो बच्चो पहले में आराम से एक बार समझा दूंगा आपको दस पंदरा एक मिनट में ठीक है उसके बाद दो इमेजिस से में आपको बताने कोशिश करूंगा कि फंगर सेल वाल क्या हो हुप इसके बाद जो नेक्स्ट स्लाइड्स साथ नौ्स लाइड्स है वह मैं सिर्फ रीड करके बता दूंगा बच्चो तक तूए बच्चो तो लेट्बाख स्टार्ट कि सबसे पहले हमने देखना है कि what are the chemicals in fact ठीक है सिर्फ दो एक component में ये खतम हो जाएगा chemicals chemicals involved in a formation of fungal cell wall okay chemicals and second is a how these chemicals are arranged in a fungal cell wall arrangement a-n-g-e-m-e-n-t arrangement of chemicals chemicals in a fungal cell wall fungal cell wall का मतला भी बच्चो कि in all the members of a division you my quota ठीक है जो इमेजिस में दिखाऊंगा आगे को जन्रलाइज जैसे इमेजिस हैं क्योंकि हर एक स्पिशीज का जो फंगल सेल वाल होगा ठीक है वो कुछ ना कुछ मैनर में दूसरे से डिफर करेगा तो कौन-कौन और तीसरा होता है तीसरा जो इसका कंपोनेंट है छोटा सा हाउ डाज इट लूक अपियरेंस कैसा होगा अपियरेंस तो यह मैं पहले बता दूंगा फंगल सेलवाल इसको मैं अलग अनोटेशन करता हूं फंगल सेलवाल इस मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर इस कंपोजिशन इस कंपियर्ड टू दा कंपोजिशन ओफ एलगल सेलवाल इस मल्टी लेयर्ड और मल्टी लेमिनेट भी बोल सकते हैं यह न कई किताब में लेमिनेट भी लिखा होगा इस मल्टी लेयर्ड और रिजिड तो यह सबसे पहला फेक्ट फाइल याद कर लेना बच्चो फंगल सेलवाल का इस मल्टी लेयर्ड और मल्टी लेमिनेट मल्टी लेमिनेट और रिजिड वाइट इस रिजिड यह में यह वहला फेक्ट फाइल में आपको पहले ही बता देना चाहूंगा ताकि बार-बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं रहे हमारे पास एक केमिकल है यह मैं आप लोगों से पूछता हूं बच्चों विच्व केमिकल इस आलवेज प्रेजंट इन आल दा मेंबर ऑफ फंजाई कौन सा होता है इस इस डेट केमिकल डिटेल आगे थोड़ा बाद में करा हूंगा ठीक है काइट इन तो इस केमिकल काल्ड काइट इस लार्जली रिजिड लीश्पॉंसिबल पार रिजिडिटी ना इस युद्ट में करेट आट के मिटल आए का र्म यह हंuts स्टाइट chilly-o बाद Glossaryal 6 which is present on top of the which constitute the top layer of fungal cell wall यह मैं आगे वाले slide में आगे बता दूंगा बच्छो नेक्स्ट एननोटेशन मुझे फिर लेना पड़ेगा सबसे पहले हम डिसकस करेंगे वाट आर दा केमिकल्स विच कंस्टिटूट फंगल सेल वाल नंबर वन इस कार्बो हाइड्रेट्स कार्बो हाइड्रेट्स जो कार्बो हाइड्रेट्स सबसे ज्यादा प्रोपोर्शन कार्बो हाइड्रेट्स का है बच्छो अंगल सेल वाल में कार्बो हाइड्रेट्स और इन विच फोर्म अगें लार्जली इस पॉली सेकराइड्स पॉली सेकराइड्स polysaccharides ठीक है एंड फ्यू डाइसेकराइड आराइसो दियर फ्यू डाइसेकराइड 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 बतलब क्या होता है तो मॉलिक्यूल लॉंग फ्यूक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट and this is the same these are few few disaccharides are there you mother is compared to the the amount very less whereas polysaccharides are present in large amount in different polysaccharides are present in large amount in the fungal cell wall and it is mentioned in literature लिटरेचर्स बाइब सेंहें लिटरेचर्ट प्रोक्तिमेटली एटी तू नाइटी परसेंत ऑफ फ़ंगल सेल वाल बाइब भाई इस वडिवर्माइब भाई दिफ्रेंट ढौली सेकराइड लिए तोड़ी देर बात बता हूंगा कौन-कौन से पोलिस सेकराइड है इसके का सेकिंड मैन केमिकल है प्रोटीन्ज प्रोटीन्स अप्रोटीन्स त्हेस कंस्टिटीट अब्रॉसिमेटली गें पर्षेंट ओफ दा च्ले वाल पॉफ फंजाई और यह प्रोटीन भी इंडींडेंदेंटली एक्जिस्ट नहीं करते हैं इस आरह हूंद आज some complex structure where they form bonds with a polysaccharide molecule and are found in form of glycoproteins. proteins अकेले नहीं पाया जाएगा ठीक है? फंजाई के सेलवाल में और जो गलाइको प्रोटीन यह बनाते हैं और गलाइको प्रोटीन चंस्टिचुट अप लेयर, आउटर मोस्ट लेयर उप फंगल सेलवाल and few limited quantity of some pectic substances are also there, pectic substances are also there, some salts may be present, some other types of proteins may be present, proteins in the form of enzymes may be present in fungal cell wall but our main focus is on carbohydrates which constitute 80 to 90% by mass of fungal cell wall and what are those carbohydrates? let us see carbohydrates carbohydrates या तो मैं इसको सिता पॉली सेकराइट लिख लेता हूं बच्वेन पॉली सेकराइट्स what are the polysaccharide major there could be more but we have this much information and regarding about 456 carbohydrates and that is sufficient polysaccharides s-a-double-c-h-a-r-i-d-e-s polysaccharides number one is our champion chitin because chitin is a must be present type of a polysaccharide chitin chitin second one is cellulose cellulose third one is chaos chaos fourth one is there is one more a polysaccharide called in fact uh है हिटेरोपोली से कराइड है ना काइटिन इस थोड़ी दिर में बताता हूं तो फॉर्थ वन इस काइटो सेन डाइटो सेन स अ न और लॉर्थ लास्ली मैनन म अ डॉबलन अ और न अ now few fact files again okay is present in all the members of fungal world okay and it constitutes say this is a multi-layered structure a central one is a broad this is some broad in the matrix form and this is inner then comes plasma membrane है ना बच्चो plasma membrane और आप लोगों को पता है plasma membrane कैसा बना होता है phospholipid bilayer से अरे यह गड़बढ हो गया कोई बात नहीं phospholipid bilayer से बना होता है फ्लुड मोजाइक मॉडल आफ प्लाज्म मेंब्रेन आप लोगों ने पढ़ा होगा वहां देखकर आपको पढ़कर जानकारी हासिल हुई है तो फंगल सेल वाल इस आ मल्टी लेयर स्ट्रॉक्चर यहां मैंने थ्री लेयर जैसे बताया है तो जो सेलिलोज है इस आलवेज प्रेजेंट इस फर्स्ट लेयर इमिजेटली आफर प्लाज्म मेंब्रेन उसके बाद सबसे आउटर मोस्ट लेयर की बात करेंगे यहां पर म मैंनोज प्रेजेंट होता है मैंनन इन इन ता फॉर्म औफ मैंनो प्रोटीन कि मैं ने बताया थाजिए उटा यह प्रोट्रेन के साथ कॉम्प्लेक्ट्स बनाता है ठीकैं मैंयो प्रोटीन को मेंje ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोप्रोटीन का क्या मतलब हुआ उसमें एक कंपोनेंट रेता है एक कंपोनेंट प्रोटीन रेता है और जो सेंट्रल है इस फॉर्म बाइडिफेरेंट ग्लुकेंज टीफेरेंट ग्लुकेंज हुआ है जे सब्सक्राइब क्या मतलब हुआ जिसार्ण्फ ग्लूकोज भृट्श थे दिखिरेंट रेता है कि इसनलिए और इटिटिए प्रेंटिंटी आरनेच्टी आजेए कि क्या होगा इसी वन ग्लुकोज मॉलचिल इस अनादर ग्लुकोज सिक्स कार्बन मेंबर्स जब यह जुड़ते हैं तो पहले कार्बन का हमेशा पहले ग्लुकोज का कार्बन नंबर वन होगा दूसरे ग्लुकोज का कार्बन नंबर वन जुड़ा हुआ है फ्री जुड़ा हुआ है और जुड़ा हुआ है या कार्बन नंबर 6 जुड़ा हुआ इसलिए के लिए उस हिसाब से डिफ्रेंट ग्लुकेंज करते हैं कुछ हमारे पास है जैसे यह सेलुलोज है इसके इलावा एक और ग्लुकेंज हमारे पास बीटा 1-6-ग्लुकेंज इसका क्या मतलब हुआ कि जब यह पैलिमराइजेशन हुआ ग्लुकोस का कार्भन वन ने ग्लाइकोसिटिक लिंकेज बनाया carbon six of second molecule के साथ and so on and thus it formed a long chain of carbohydrate molecule called polysaccharide तो यह हो गया अब इसके बाद आता है cellulose cellulose is very less present and it is present in only first subdivision that is mastigomycotina mastigomycotina third one is kellose this is present in central layer cellulose if present is present in central layer and kellulose kellose is the most abundant carbohydrate most abundant carbohydrate found in fungal cell wall then comes chytocin if chytocin is present it is again present in a central portion because central region may of this a multi-layered structure and chytocin is found in a probably zygomycotina zygomycotina के members में यह पाए जाता है okay and menon also menon again it is present in the form of our menoprotein okay and what is menon menon is again a homopolysaccharide there is a hexose sugar called menose when these menose molecules polymerize they form menon and here in thungal cell wall these are present in the form of a of menoprotein a glycoprotein okay and then in the form of a chytocin in the form of a chytocin की बात करते हैं की वाइ डिस इस आ हो मोपोली सेकराइड बिकाउज इस आ पोलिमराइज प्रोड़क्ट ओफो और पाइटिन की बात करते हैं कि बाताइल ग्लुकोज अमीन का मतलब क्या हुआ जब ग्लुकोज मोलीकूल के साथ एक एसी टाइलेटिड अमाइनोग्रूप जुड़ जाता है एसी टाइलेटिड अमाइनोग्रूप का मतलब हुआ CH3 COONH2 यह group जब glucose के साथ मिल जाता है it becomes an acetylated glucose amine and chitin is nothing but polymer of an acetyl glucose amine तो यह क्या हुआ बच्चो is it a homo polysaccharide or heteropolysaccharide this is homo polysaccharide ठीके अब इसके बाद आते हैं next chemical next chemical नहीं इसी से करते हैं next one is cellulose there is a great similarity between cellulose and chitin that is why chitin is also called fungal cellulose fungal cellulose क्यों कि chitin का सब कुछ cellulose की तरह है ठीके और linkage भी कैसा है जो यह polymerization होता है beta 1 for glycosidic linkage glycosidic bond का फोर्म होता है sugars के बीच में sugar molecules के बीच में peptide bond formation का बोता है amino acids के बीच में जब यह protein बनाते हैं polypeptide बनाते हैं ठीके बच्चो तो इस वन फोर glycosidic बीटा फोर्म इस इस मोर स्टेबल फोर्म हमें चाटीक है alpha भी होते हैं लेकि इस अर्लेस टेबल इन नेचर जनरली इस अकरिन बीटा फोर्म तो क्या है cellulose है आपका glucose molecules का beta 1-4 linkage से बना हुआ polymerized product titan क्या है and acetyl glucose amine molecules जब बीटा 1-4 glycosidic linkages से जूठते हैं तो इस अर्ली डिफ्रेंस देटर इन कैस ऑफ काइटिन glucose हैस वन मोर स्पीशीज एड़ीट वट इस एड़ीट इस पीशीज एड़ीट इस एड़ीट बच्चो ठीक है अधरवाइस सब कुछ सेम है तो यह दोनों थोड़ा chemistry हो गया आप लोगों को सिर्फ सम्झाने के लिए बच्चो ठीक है जो chemistry बता रहा हूं क्योंकि आगे भी काम आएगा बाइयो के mystery में बहुत काम आएगा ठीक है आप लोगों ने इस अंसर में नहीं करना फर्स्टियर के ठीक है आप लोग अंसर कहां तक रिस्ट्र करोगे आगे जो मेरे slides आएंगे अगर वो points आप लिख लोगे ठीक है तो इनका chemical का जाला चिंता नहीं करना उख्राद है आप लोगों ने क्योंकि ये आपके syllabus का इसा नहीं है मैंन हिस्फा नहीं है है बच्छो ठीक है सिप लेकिन chemicals मैन हिस्फा है ज्रूरी है नेक्स्ट केमिकल इस केलोज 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 इस आल्सो आ ग्लुकेन और वटार केलोज केलोज इस आ ग्लुकेन दिश्ट बीटा 1-3-ग्लुकेन मिन्ज केलोज is a polymmer of glucose and how the glucose molecules are joined to form a polymer by beta 1-3 glycosidic bond means position number one, carbon number one of our first that hexose sugar glucose is joined to carbon number three of next glucose molecule and this is the chemical this is the carbohydrate which is the most abundantly present carbohydrate most abundantly present remember this kilos now next one is a chitosan chitosan this is o chitosan this consists of two types of sugars in fact one type but different side groups okay one chemical is a glucose amine glucose amine second one is a n-acetyl glucose amine the same chemical which forms chitosan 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 ageing eh glucose amine you हुआ ग्लुकोज मोलिक्यूल के साथ क्या जुड़ गया ऐसी टाइलेटिड अमाइनो ग्रुप जुड़ गया तो इस दा पॉलिमराइज फॉर्म ऑफ टू टाइपस ऑफ ऑफ मोडिफाइड ग्लुकोज मोलिक्यूल वन इस ग्लुकोज अमीन और इनका अरेंजमेंट है यह यह कोई डेफिन्ट फइशन में नहीं हैं कि एक गलुकोज aमीन है दुसरा यह की टीसरा फिर गलुकोजएमीन है नहीं है इनका औरेंजमेंट रेंडम है बट्चोँ ठीक है तो कमाईटवसिय्म हो गया और मेनभी मेनभी Mennon is a polymerized, it is a homopolysaccharide, homopolysaccharide formed of some hexose sugar like glucose, glucose is also a hexose sugar, hexose sugar means a sugar having six carbon species, six carbons are there, hexose, this is hexose, H-E-X-O-S-E, and the name of that sugar is Mennon, Mennos, and in fact Mennos, it joins to another Mennos molecule, it joins to another Mennos molecule, it joins to another Mennos molecule and makes a polysaccharide structure called Mennon, okay, and this Mennon is again, is not present in this form, rather it is present in the form of a glycoprotein, glycoprotein means this carbohydrate, this polysaccharide joins with some protein, sorry, I don't know the name of that protein, which proteins are there, but proteins are there, I know that, so this is sufficient for you, okay, so this is sufficient for you, okay, so this is enough, and we look back to the next lecture, thank you very much.